इच्छा में नर वेश संवारे, होयऊँ प्रगट निकेत तुम्हारे। असन सहित दे धरि ताता, करिहूँ चरित भगन भगत सुखदाता। जे सुनि सादर नर बड़ भागी, भव तरियई ममता मद त्यागी। आदि शक्ति जहि जग उपजाया, सो अवतरहि मोरी यह माया। इच्छा निर्मित मनुष्य रूप सजकर मैं तुम्हारे घर प्रकट होऊँगा। हे तात, मैं अपने अंशों सहित देह धारण करके भक्तों को सुख देने वाले चरित्र करूँगा। जिन चरित्रों को बड़े भाग्यशाली मनुष्य आदर सहित सुनकर ममता और मद त्याग कर भवसागर से तर जाएँगे। आदि शक्ति यह मेरी स्वरूपभूता माया भी जिसने जगत को उत्पन्न किया है, अवतार लेगी। पूर्व में अभिलाष तुम्हारा, सत्य सत्यपन सत्य हमारा। पुनि पुनि यस कही कृपा निधाना, अंतर्धान भय भगवाना। इस प्रकार मैं तुम्हारी अभिलाषा पूरी करूँगा। मेरा प्रण सत्य है, सत्य है, सत्य है। कृपा निधान भगवान बार बार ऐसा कहकर अंतर्धान हो गए। दंपति उर धरि भगत कृपाला, ते ही आश्रम निवसे कछु काला। समय पाई तनु तजि अनयासा, जाय कीन अमरावती बासा। वे स्त्री पुरुष राजा रानी भक्तों पर कृपा करने वाले भगवान को हृदय में धारण करके कुछ काल तक उस आश्रम में रहे। फिर उन्होंने समय पाकर सहज ही बिना किसी कष्ट के शरीर छोड़कर अमरावती इंद्र की पुरी में जाकर वास किया। यह इतिहास पुनीत अति उमहि कही वृषकेतु। भरद्वाज सुन अपर पुनि राम जन्म कर हेतु। सियावर रामचंद्र पद जय शरणम। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवौ सुदशरथ अजिर बिहारी। दीन दयाल विरज संभारी, हरहु नाथ मम संकट भारी। याज्ञवल्क्य जी कहते हैं, हे भरद्वाज, इस अत्यंत पवित्र इतिहास को शिवजी ने पार्वती से कहा। अब श्री राम के अवतार लेने का दूसरा कारण सुनो। मास परायण पांचवा विश्राम। जय सिया राम।